भगवान शिब ने पार्वती जी को उनके पूर्व जन्व के बारे में याद दिलाने के लिए ये सुनाई थी। हरियाल इतीज ब्रत कथा इस प्रकार है। शिब जी कहते हैं। ये पार्वती, बहुत समय पहले तुमने हिमाले पर मुझे वर के रूप में पाने के लिए घो दुखी थे। ऐसी स्थिती में नारद जी तुम्हारे घर पधारे। जब तुम्हारे पिता ने नारद जी से उनके आगमन का कारण पोचा, तो नारद जी बोले, हे गिरिराज, मैं भगवान विश्नु के भेजने पर यहां आया हूँ। आपकी कन्या की गोर तपस्या से वह उससे विवाह करना चाहते हैं। इस बारे में मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। नारद जी की बात सुनकर परवतरा जथी प्रसन्धा के साथ बोले है नारद जी। यदि स्वयम भगवान विश्नु मेरी कन्या से विवाह करना चाहते हैं, तो इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती। मैं इस विवाह के लिए तैयार हूँ। फिर शिब जी पार्वती जी से कहते हैं तुम्हारे पिता की स्वीकृती पाकर नारत जी, विश्नु जी के पास गए और यह शुप समाचार सुनाया। लेकिन जब तुम्हें इस विवाह के बारे में पता चला त तुम्हें बहुत दुख हुआ। तुम मुझे यानि के लाश्पती शिब को मन से अपना पती मान चुकी थी। तुम्हें अपने व्याकुल मन की बात अपनी सहेली को बताई। तुम्हारी सहेली से सुझाव दिया कि वह तुम्हें एक घंघूर वन में ले जाकर छुपा देगी और बहां रहकर तुम शिबजी को प्राप्त करने की साधना करना। इसके बाद तुम्हारे पिता तुम्हें घर में न पाकर बड़े चिंतित और दुखी हुए। वो सोचने लगे कि यदि विश्नुजी बारात लेकर आ गए और तुम घर पर ना मिली तो क्या उन्होंने तुम्हारी खोज में धर्ती पाता अलेक करवा दिये लिकिन तुम ना मिली। तुम वन में एक गुफा के भीतर मेरी आराधना में लीन थी। भादरपत तृतिय शुकल को तुमने रेट से एक शिबलिंग का निर्मान कर मेरी आराधना की जिससे प्रसन होकर मैं तुम्हारी मनोकामना पूर्ण की। इसके बाद तुमने अपने पिता से कहा की पिता जी मैंने अपने जीवन का लंबा समय भगवान शिब की तपस्या में बिताया है और भगवान शिब ने मेरी तपस्या से प्रसन होकर मुझे स्वीकार भी कर लिया है। अब मैं आपके स साथ एकी शर्ट पर चलूंगी कि आप मेरा विवाह भगवान शिब के साथ ही करेंगे। परवत राज ने तुम्हारी इच्छा स्वीकार कर ली और तुम्हें घर वापस ले गए। कुछ समय बाद उन्होंने पूरे विधी विधान से हमारा विवाह किया। भगवान शिब ने इसके बाद कहा कि, हे पारवती, तृतिया को तुमने मेरी आराधना करके जुवरत किया था, उसी के परिनाम स्वरूप हम दोनों का विवाह संभव हो सका। इस वरत का महतवर यह है कि मैं इस वरत को पूर्ण निष्ठा से करने वाली प्रत्येक स्ट्री को मनवानचित प्रत्फल देता हूँ. भगवान शिब ने पारवती जी से कहा कि इस वरत को जो भी स्त्री पूर्ण श्रद्धा से करेगी उसे तुम्हारी तरह चल सुहाग प्राप्त होगा.